हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल के सी आर यानी कि KANWARIA Classes by Rajesh में। दोस्तों, हम इससे पहले अपने ये वीडियो नंबर सिक्स है, पाँच वीडियो में इससे पहले अपलोड कर चुका हूँ और हमने 200 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए उन पाँच वीडियो में, लेकिन लग रहा है कि समय के अभाव में ये पूरा कम कर पाना आसान नहीं होता अगर मैं ऐसे ही करता रहूँ तो। लेकिन इसलिए मैंने सोचा है इस बार कि क्यों ना सौ क्वेश्चन एक वीडियो में डाल दी जाए। तो अब से सौ क्वेश्चन एक एक वीडियो में डाल के मैं आपको ये जो सौ क्वेश्चन है वो कंप्लीट करवाने वाला हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि उत्कर्ष क्लासेस से लिए हुए हैं, जोधपुर की है, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और ये तो आपने देख ही लिया होगा वीडियो, अपने वीडियो में देख रहे होंगे कि बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार तरीके से बनाया हुआ है इनको। तो आज हम अध्ययन करेंगे 201 से लेकर के 300 तक के, ठीक है दोस्तों। तो आप इनको बहुत अच्छे से देखना क्योंकि मैंने आपको बताया कि बहुत ही मस्त क्वेश्चन है। प्रगतिशील विचारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? प्रगतिशील विचारों में बच्चों में अपेक्षाकृत कौन सा प्रेरक अधिक प्रबल होता है? संबंधन, जिज्ञासा, उपलब्धि या आक्रामकता। संबंधन, जिज्ञासा, उपलब्धि या आक्रामकता। तो दोस्तों इसका आंसर होगा तीन, उपलब्धि। मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा, आप वीडियो रोक के देखते जाइए, है ना। समाज में वंचित एवं अलाभान्वित सामाजिक रूप से पिछड़े परिवारों में के बालकों में किस अभिप्रेरक की प्रबलता की संभावना अधिक होती है? उपलब्धि, तत्परता, संबंधन या उक्त में से कोई नहीं। तो ये है 202 और इसमें आंसर होगा तीन, यानी कि संबंधन। नेक्स्ट है दो सौ दो सौ तीन है, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है। अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग। स्किनर ने यह कथन इसलिए कहा क्योंकि अभिप्रेरणा के लिए अधिगम आवश्यक है। अधिगम के अभाव में अभिप्रेरणा संभव नहीं है। प्रभावी अभिप्रेरण प्रेरणा सीखने के लिए अधिगम सिद्धांतों की समझ एक व्यक्ति के लिए अत्यधिक आवश्यक है। अभिप्रेरणा से अधिगम होता है। तो दोस्तों क्या होगा इसमें? इसमें आंसर होगा चार, अभिप्रेरणा से अधिगम होता है। नेक्स्ट है दो सौ चार, सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। ये रीट लेवल सेकंड 2015 में आया हुआ है। इससे बालक स्वस्थ रहता है, ध्यान करता है, शीघ्र सीखता है, प्रसन्न रहता है। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा तीन, यानी कि शीघ्र सीखता है। 205, मैकडूगल के अनुसार अभिप्रेरणा की व्याख्या किस आधार पर की जा सकती है? तो किस आधार पर की जा सकती है? उत्तेजक अनुक्रिया, जन्मजात मूल प्रवृत्तियां, उत्तेजक व अर्धचेतन या कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा दो, जन्मजात मूल प्रवृत्तियां। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्तम राजमार्ग है, किसके अनुसार है ये? शेफर के अनुसार। ये जहाँ पे खाली जगह आपको दिखाई दे वहाँ पे श होगा, से। तो शेफर के अनुसार है, वुडवर्थ के अनुसार है, एटकिंसन के अनुसार है, या अभी या उक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा चार, इसमें से कोई नहीं है दोस्तों। अभिप्रेरकों में अभिप्रेरकों के प्रकार हैं भूख, यौन, सभी या विश्राम। तो क्या है इसमें? भूख है, यौन है, सभी है या विश्राम अभिप्रेरकों के प्रकारों में। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा अपना तीन, सभी है। अभिप्रेरणा के स्रोत है, आप इसको देख लीजिए, मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता देता हूँ। बुद्धि, अभिप्रेरणा, अंतर्नोद, प्रोत्साहित, ये सारी आवश्यकता, मूल प्रवृत्ति, अधिगम, तो आप देख लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ। 208, तो इसमें आंसर होगा दो, यानी कि दो चार पाँच सात अभिप्रेरणा के स्रोत हैं। नेक्स्ट है, कौन सा अभिप्रेरणा का घटक नहीं है? ये सेकंड ग्रेड 2017 में आयो आया हुआ आवश्यकता है, रटन, स्मृति, चालक, प्रोत्साहन। तो 209 का आंसर होगा दो। क्या होगा? रटन, स्मृति अभिप्रेरणा का घटक नहीं है। अभिप्रेरणा का अधिगम से वही संबंध है जो साइकिल का चालक से है, भोजन का पानी से है, घोड़े का तालाब से है, या फिर धुएं का वायु प्रदूषण से है। तो क्या है दोस्तों? 210 में आंसर होगा चार, धुएं का वायु प्रदूषण से है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। वे शारीरिक एवं मनोवैज्ञानिक दशाएं जो किसी क्रिया को करने के लिए प्रेरित करती हैं कहलाती है, करती है, अभिप्रेरणा कहलाती है। तो कौन सी क्रियाएं किसने कहा था ये? मैकडूगल ने, स्किनर ने, वुडवर्थ ने या थॉमसन ने? आप एक बार वो देख लीजिए वीडियो को बैक करके। तो किसने कहा था? 2016 में आया हुआ यूपी यूपी टेट में। दोस्तों ये कहा था, ये दो सौ दो सौ ग्यारह नंबर, तो ये कहा था मैकडूगल ने। किसने अभिप्रेरणा को कार्य में प्रवृत्त करने वाली शक्ति बताया? वुडवर्थ, गिलफोर्ड, उसमें से कोई नहीं है, एटकिंसन। तो किसने बताया था? ये बताया था एटकिंसन ने, अभिप्रेरणा को कार्य करने में प्रवृत्त करने वाली शक्ति एटकिंसन ने बताया था। सीखने के लिए आकलन, ये सी टेट सेकंड लेवल 2014 में आया हुआ, विशिष्ट होता है और अपने आप आप में की गई आकलन गतिविधि है। अभिप्रेरणा को बढ़ाता है, अलग करने और रैंक देने के प्रयोजन के लिए किया जाता है। ग्रेड्स को पूरी तरह से महत्व देने पर बल देता है। तो आकलन क्या होता है? ये इसमें आंसर होगा दो, अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। क्वेश्चन नंबर 214, अभिप्रेरणा को किसने चालक द्वारा उत्पन्न व समायोजन द्वारा समाप्त होने वाली प्रवृत्ति बताया है? स्किनर ने, शेफर ने, हल ने, क्रीचर ने। तो किसने बताया दोस्तों? ये बताया है दो नंबर, यानी मनोदैहिक, सॉरी शेफर ने। किसने बताया? शेफर ने बताया, दो नंबर। नेक्स्ट है 215, एक बेरोजगार अभ्यर्थी शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए रात दिन बड़ा कड़ा परिश्रम कर रहा है, वह किस अभिप्रेरक के से प्रेरित है? जैविक, मनोदैहिक, निष्पत्ति या गौण अभिप्रेरक। क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर? ये आपसे जुड़ा हुआ है, इसमें होगा निष्पत्ति।
नेक्स्ट है, नकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण नहीं है? जो नकारात्मक दंड है उसका निम्न में से कौन सा उदाहरण नहीं है वो देखना आपको। बेरोजगारी व्यक्ति, बेरोजगार व्यक्ति को माता पिता द्वारा ताने मारना, क्लास टेस्ट में असफल रहने पर सातवीं कक्षा के बच्चे को शिक्षिका द्वारा डांटना, अध्यापक द्वारा श्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित करना, मित्रों द्वारा निंदा करना। तो ये तो आप समझ ही गए होंगे। तो इसमें आंसर होगा अध्यापक द्वारा श्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहन करना। कौन सा, सॉरी, ये कौन सा उदाहरण नहीं है, ये नहीं वाला आपको ध्यान रखना है। तो कौन सा, ये सारे के नकारात्मक है, ऊपर वाले दो और नीचे वाला एक, ये एक सकार, ये एक सकारात्मक है, अध्यापक द्वारा श्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित करना। इसमें बोला गया क्वेश्चन में नकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण नहीं है, ठीक है, तो ये नहीं है अध्यापक द्वारा श्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए प्रोत्साहित करना। क्वेश्चन नंबर 217 और इस, इसमें देखिए बाह्य अभिप्रेरणा में समावेशित किया गया है प्रशंसा व दोषारोपण को, प्रतिद्वंदिता को, पुरस्कार एवं दंड को, परिणाम का ज्ञान को। तो आप इसमें से देख लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ। तो इसमें आंसर होगा दोस्तों चार, उक्त सभी, एक दो तीन चार, सबके सब, ठीक है। जब एक बालक क्रिकेट खेलने के लिए घर से कोई अन्य बहाना या झूठ बोलकर निकल जाता है तो यह कौन सी अभिप्रेरणा है? सकारात्मक है, नकारात्मक है, त्रुटिपूर्ण है या फिर कृत्रिम है? क्या है दोस्तों इसमें आंसर? तो दोस्तों इसमें आंसर होगा सकारात्मक। क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर? सकारात्मक। तो दोस्तों अगर वही लड़का अगर क्रिकेट नहीं खेल के किसी गलत काम के लिए जाता तो फिर ये नकारात्मक अभिप्रेरणा होती, ठीक है। नेक्स्ट है, आंसर मैंने आपको बता दिया, इसमें सकारात्मक होगा। 219 है, प्रेरणा प्रबलन ह्वास सिद्धांत के प्रदाता है, फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ है कि हल, फ्रायड, मेस्लो, उक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा होगा दोस्तों इसमें? इसमें होगा हल। नेक्स्ट है, निम्न में से प्राथमिक अभिप्रेरक नहीं है। तो दोस्तों इसमें से प्राथमिक अभिप्रेरक कौन सा नहीं है? शक्ति, यौन, सुरक्षा, नींद। कौन सा प्राथमिक अभिप्रेरक नहीं है दोस्तों? इस पे आंसर होगा चार नंबर, नींद प्राथमिक अभिप्रेरक नहीं है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, ओ सॉरी <laughs> ये कूट दिए हुए थे, मैंने ध्यान भी नहीं दिया, तो इसमें पांच बता रखे हैं, आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ, आप इनको वीडियो को रोक के एक बार इनको देख लें। निम्न से एक प्राथमिक अभिप्रेरक नहीं है, 220, और इधर उपलब्धि सही कूट है, तो इसमें से अभी हमको सही मिलाना है कौन सा है। तो मैंने बताया क्वेश्चन नंबर ये इसमें एक, तीन और पाँच होंगे, ठीक है। उपलब्धि चौथा नहीं होगा, आप देख लें।
ये चार नंबर आंसर होगा, एक, तीन और पाँच, ठीक है। नेक्स्ट है दो सौ इक्कीस है, निम्न में से कौन सा कथन अभिप्रेरणा प्रेरणा एक प्रक्रिया के संदर्भ में उपयुक्त नहीं है? यह व्यक्ति को लक्ष्य की ओर ले जाता है, यह व्यक्ति को शारीरिक आवश्यकताओं की संतुष्टि करता है, यह मनोवैज्ञानिक आकांक्षा को प्राप्त करने में सहायता करता है, यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखता है। तो क्या है इसमें दो सौ इक्कीस? तो इसमें आंसर होगा चार, यह व्यक्ति को अप्रिय स्थिति से दूर रखता है। दो सौ बाईस है, किसी लापरवाह अभिवृत्ति को असफलता का भय दिखाकर अध्ययन करने हेतु अभिप्रेरित करना किस प्रकार की अभिप्रेरणा है? स्वाभाविक अभिप्रेरणा है, संवेग अभिप्रेरणा है, आंतरिक अभिप्रेरणा या ऋणात्मक अभिप्रेरणा है। तो 222 में क्या होगा दोस्तों? 222 में होगा चार, यानी ऋणात्मक अभिप्रेरणा है। नेक्स्ट नेक्स्ट है, गुड के अनुसार किसी क्रिया को आरंभ करने, जारी रखने व पूरा करने, अधूरा रखने, समाप्त रखने या नियंत्रित करने की प्रक्रिया अभिप्रेरणा है। तो इसमें कौन सा सही होगा? तो इसमें होगा चार नंबर, नियंत्रित करने आएगा खाली स्थान में। नेक्स्ट है दो सौ चौबीस, सुमेलित कीजिए। सकारात्मक अभिप्रेरणा, जैविक अभिप्रेरणा, नकारात्मक अभिप्रेरणा, अर्जित अभिप्रेरणा। तो इनमें आपको मिलाना है और मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ, समय का अभाव है। तो इसमें दोस्तों आंसर होगा चार नंबर, तीन चार दो एक, ठीक है, चार नंबर होगा। नेक्स्ट है दो सौ पच्चीस, अभिप्रेरणा के सिद्धांतों के अनुसार एक शिक्षक के द्वारा सीखने को संबंधित कर सकता है। ये खाली जगह है, इसमें आपको ये इनमें से एक भरना है। तो विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने, अपेक्षाओं का एक रूप स्तर रखने, तीसरा है विद्यार्थियों को किसी प्रकार से अपेक्षाएं न रखने, विद्यार्थियों से बहुत उच्च अपेक्षाएं रखने। तो इसमें क्या होगा दोस्तों? इसमें होगा एक नंबर, यानी विद्यार्थियों से वास्तविक अपेक्षाएं रखने। नेक्स्ट है दो सौ छब्बीस, कक्षा में प्रेरणायुक्त वातावरण बनाने हेतु अध्यापक को निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों आपको मज़ा आ रहा होगा, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, दिमाग को हिला देने वाले क्वेश्चन है ये। तो इसमें से आप खुद पढ़ो क्योंकि समय कम है, पढ़ लीजिए मैं और पॉज करके, ठीक है, और मैं आपको आंसर बता देता हूँ सीधा। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा एक नंबर, कक्षा में प्रथम आने वाले छात्र की सदैव प्रशंसा और दूसरे बच्चों को भी उससे प्रेरणा लेने के लिए प्रोत्साहित करना। बड़ा था बहुत, <laughs> पढ़ने में समय लगता। मेस्लो द्वारा दिया गया अभिप्रेरणा का वर्गीकरण है जन्मजात व स्वाभाविक, जन्मजात व अर्जित, जैविक व जन्मजात, सामाजिक व कृत्रिम। तो कौन सा है इसमें दोस्तों आप देख लीजिए। तो इसमें आंसर होगा दो, ये लीजिए, जन्मजात व अर्जित। मेस्लो ने जन्मजात व अर्जित अभिप्रेरकों में वर्गीकरण किया है, ये बताया। निम्न में से कौन सा प्राकृतिक अभिप्रेरणा का उदाहरण नहीं है? तो कौन सा नहीं है, किसके अनुसार ये पूछा नहीं है। प्यास, प्रतिष्ठा, सुरक्षा और मूर्ख, मुख, भूख, सॉरी जल्दी बोलने के चक्कर में कुछ भी बोल रहा हूँ। <laughs> नेक्स्ट है, हाँ तो इसमें आंसर होगा दोस्तों 228 में दो नंबर प्रतिष्ठा। पुरस्कार और दंड की का अनुचित प्रयोग अधिगम को बनाता है, प्रभावपूर्ण बनाता है, अधिक उपयोगी बनाता है, प्रभावहीन बनाता है, कुछ कह नहीं सकते। तो क्या होगा दोस्तों इसमें दो सौ उनतीस और इसमें आंसर होगा तीन नंबर प्रभावहीन बनाता है दोस्तों। असंगत छाटिए, प्रशंसा, आवश्यकता, दंड, पुरस्कार। तो इसमें से असंगत कौन सा है? इसमें से असंगत है आप देखिए आवश्यकता। नेक्स्ट है, किसी व्यक्ति को सामाजिक दृष्टि से स्वीकृत करने हेतु प्रेरणा देता है, उपलब्धि प्रेरक, ये आक्रोश प्रेरक, शक्ति प्रेरक, अनुमोदक, मनु, अनुमोदन प्रेरक। तो कौन सा होगा इसमें? इसमें होगा चार नंबर अनुमोदन प्रेरक। अब ये दिया हुआ है, इसमें दो कथन दिए हुए हैं, एक तो एस में और एक आई में। तो इसमें आपको बताना है अभिप्रेरणा अधिगम का हृदय है, व्यवहारगत वांछित परिवर्तन लाने में अभिप्रेरणा सहायक है। तो इसमें से आप देख के बताइए कि कौन सा सही होगा दोनों में से, या कौन सा दोनों में से कौन कौन गलत है, कौन सा सही है इसे। तो इसमें आपको आंसर मैं बता देता हूँ, आंसर होगा इसमें तीन नंबर एस व एक दोनों सही है। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा की अधिगम में प्रभावी भूमिका नहीं है। रुचि जिज्ञासा जागृत करने में, पिछड़े बालकों के ध्यान संकेंद्रण में, जड़ बुद्धि बालकों में अनुशासन स्थापित करने में, प्रतिभाशाली बालकों को नेतृत्व नेतृत्व क्षमता ये प्रशिक्षण प्रदान करने में। तो क्या होगा दोस्तों इसमें? इसमें होगा तीन नंबर जड़ बुद्धि बालकों में अनुशासन स्थापित करने में अभिप्रेरणा अभिप्रेरणा की अधिगम में प्रभावी भूमिका नहीं है। कौन से में नहीं है? इसमें नहीं है, जड़ बुद्धि बालकों में और बाकी सब में है। नेक्स्ट है, थॉमसन के अनुसार वर्गीकृत प्रेरक है स्वाभाविक, कृत्रिम, एक व दोनों, जन्मजात व अर्जित। तो क्या होगा इसमें? इसमें आंसर होगा तीन नंबर स्वाभाविक और कृत्रिम। थॉमसन के अनुसार वर्गीकृत प्रेरक स्वाभाविक और कृत्रिम है। नेक्स्ट है, असंगत पहचानिए, सम्मान, प्रतिष्ठा, मित्रों का स्नेह, विश्राम। तो असंगत क्या है इसमें? तो दोस्तों इसमें असंगत होगा चार, विश्राम। एक अध्यापक को निम्न में से किस कथन से सहमत होना चाहिए? तो आंतरिक अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य संतोषजनक परिणाम का अनुभव करने के लिए कार्य करते हैं। बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं। बाह्य पुरस्कार से स्थायी व्यवहार में परिवर्तन होता है। बाह्य पुरस्कार से आंतरिक अभिप्रेरणा प्रदान करते हैं। तो इसमें दोस्तों आंसर होगा आपका दो नंबर, बाह्य अभिप्रेरणा तब होती है जब अधिगमकर्ता बाह्य पुरस्कार प्राप्त करने के लिए कार्य करते हैं।
नेक्स्ट है, अभि अभिप्रेरणा के संदर्भ में सही कथन है। सकारात्मक अभिप्रेरणा के लिए अध्यापक को केवल प्रशंसा, पुरस्कार इत्यादि का प्रयोग करना चाहिए, न कि दंड या निंदा निंदा का। पहला तो ये हो गया। तो दो सौ सैंतीस, ये देखिए इधर सकारात्मक अभिप्रेरणा दो नंबर है इसमें। सकारात्मक अभिप्रेरणा का अनुकूलन प्रतिकूल वातावरण का अधिक प्रभाव पड़ता है। पुरस्कार या दंड का समुचित प्रयोग ही सकारात्मक रूप से अभिप्रेरित कर सकता है, अन्यथा अनुचित प्रयोग से छात्र अभिप्रेरित नहीं होते। या चार नंबर है, सकारात्मक अभिप्रेरणा पर दंड या निंदा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा, आप देखिए चार नंबर है, सकारात्मक अभिप्रेरणा पर दंड या निंदा का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, यह है इसका आंसर। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार किसने कहा? स्किनर ने, वाटसन ने, सोरेनसन ने, ये सेकंड ग्रेड में आया हुआ है एडलर ने। तो इसमें से आंसर होगा तीन नंबर, सोरेनसन ने अभिप्रेरणा को अधिगम का आधार कहा है। निम्न में से कौन सी जन्मजात या आंतरिक अभिप्रेरणा नहीं है? भूख, प्यास, उपलब्धि, यौन या काम। तो दोस्तों इसमें तो आप समझ ही गए होंगे। तो इसमें कौन सी है? टू थर्टी नाइन में तीन नंबर उपलब्धि। प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा प्राप्त करने की इच्छा को किस अभिप्रेरक के अंतर्गत रख सकते हैं? दैहिक, मनोवैज्ञानिक, स्वाभाविक या सुरक्षा। तो 240 और इसमें आंसर होगा दो नंबर मनोवैज्ञानिक। 241 में देखिए, आप इनको मिला लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ। इसमें 241 में आंसर होगा एक और एक में शामिल है दो तीन चार एक, ठीक है। 242 देखिए, अभिप्रेरित व्यवहार की विशेषता है लक्ष्य निर्देशित, समायोजित, आवश्यकता पूर्ति या उक्त सभी। तो इसमें क्या होगा दोस्तों? इसमें होगा दो नंबर उक्त सभी। फिर है खालिस्तान दे दिया को अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। तो विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछने को, कक्षा में एकदम खामोशी को, कक्षा में अधिकतम उपलब्धि को या शिक्षक द्वारा किया गया उपचारात्मक कार्य। तो कौन सा होगा इसमें? इसमें होगा एक नंबर विद्यार्थियों द्वारा प्रश्न पूछने को। नेक्स्ट है टू फोर्टी फोर, आपके मित्र के पिता रोज सवेरे उठते ही मित्र के बेरोजगार रह जाने के कारण व्यंग्य करते हैं। ये देखो साह सहनशाह आराम फरमा रहे हैं। तो मनोवैज्ञानिकों के अनुसार ये पिता अपने पुत्र के प्रति ऐसा व्यवहार किस अभिप्रेरक से प्रेरित होकर कर रहा है? तो इसमें क्या होगा? संबंधन अभिप्रेरक है, उपलब्धि अभिप्रेरक है, अनुमोदन अभिप्रेरक है, आक्रामकशीलता का अभिप्रेरक है। तो क्या होगा दोस्तों इसमें? इसमें होगा चार नंबर आक्रमणशीलता का अभिप्रेरक है। नेक्स्ट है, दो सौ पैंतालीस, अभिप्रेरणा से संबंधित सही क्रम इंगित कीजिए। तो प्रणोद आवश्यकता प्रोत्साहन, प्रणोद आवश्यकता प्रणोद, नेक्स्ट और ये रहा आवश्यकता प्रणोद प्रोत्साहन या फिर आवश्यकता प्रोत्साहन प्रणोद। तो क्या होगा इसमें दोस्तों? इसमें होगा क्वेश्चन नंबर 245, इसमें है तीन नंबर आवश्यकता प्रणोद प्रोत्साहन। राहुल एमए की परीक्षा देने जाते समय सीढ़ियों से गिर जाता है एवं दर्द से बचाव हेतु वह एक दर्द निवारक दवा की गोली खा लेता है। इसमें अभिप्रेरक है, जैविक अभिप्रेरक है, अर्जित अभिप्रेरक है, उपलब्धि अभिप्रेरक है या उक्त सभी। कौन सा अभिप्रेरक दोस्तों? तो अभी आप बताएंगे, सोचिए। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा एक नंबर जैविक अभिप्रेरक है। दो सौ सैंतालीस, निम्न में से उपलब्धि अभिप्रेरणा पर किन लोगों ने कार्य किया है? फ्रायड व जुंग ने, मैकलीलैंड ने व एटकिंसन ने, मेस्लो मैकडूगल ने, मिलर व डोना डोलार्ड ने। तो किसने किया है दोस्तों? दो सौ सैंतालीस और इसमें आंसर होगा दो, मैकलीलैंड व एटकिंसन ने उपलब्धि अभिप्रेरणा पर कार्य किया है। नेक्स्ट है, अभिप्रेरणा के सिद्धांतों को दर्शाने वाला युग्म है। तो आप इसमें से दर्शाने वाला जो युग्म है आप पढ़ लीजिए, देख लीजिए, और मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ। दो सौ अड़तालीस और इसमें आंसर होगा चार नंबर, एक दो तीन पाँच, ठीक है, चार नंबर होगा इसमें आंसर। दैहिक अभिप्रेरकों का विशिष्ट गुण है वस्तुनिष्ठता, सार्वभौमिकता, महत्वाकांक्षा, उक्त में से कोई नहीं। तो कौन सा विशिष्ट गुण है? देखिए आप, इसमें है दो नंबर सार्वभौमिकता। स्वस्थ रहने की आवश्यकता जिस अभिप्रेरक से जुड़ी हुई है वह है। तो कौन सा अभिप्रेरक है जिसमें स्वस्थ रहने की आवश्यकता जुड़ी हुई है? अर्जित, द्वितीयक या जन्मजात या फिर व्यवसायी। कौन सा है दोस्तों? इसमें आंसर होगा तीन नंबर जन्मजात। बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या है नब्बे है, एक सौ दस है, एक सौ पैंतीस है या फिर एक सौ बीस है। कितनी है दोस्तों? इसमें आंसर होगा चार नंबर एक सौ बीस। ये तो आप जानते होंगे, रीट लेवल फर्स्ट में आया हुआ है ये। नवीन परिस्थितियों के साथ समायोजन की योग्यता ही बुद्धि है, ये किसके अनुसार है? टर्मन के अनुसार, स्टर्न के अनुसार, मेरिल के अनुसार, उक्त सभी के अनुसार। तो किसके अनुसार है ये? ये है दोस्तों दो नंबर स्टर्न के अनुसार। किसके अनुसार? स्टर्न के अनुसार। नेक्स्ट है, बुद्धि इन चार शब्दों में निहित है, ज्ञान, अधिगम, अधिक, ये अधिकार, क्या होगा इसका? अधिकार, हाँ, ज्ञान, अधिकार, निर्देश व आलोचना। उक्त परिभाषा देने वाला विद्वान है। डियरबोर्न डियरबोर्न ने दिया था, बीने ने दिया था, थार्नडाइक ने दिया था या फिर स्पीयरमैन ने दिया था। तो दो सौ तिरपन में आंसर होगा दोस्तों दो नंबर, ये बीने ने यह बात कही थी, ज्ञान, अधिकार, निर्देश व आलोचना।
नेक्स्ट है, बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय विकसित किया किसने किया था? बीने, रीड, टर्मन, केटल, किसने किया था? तो इसमें आंसर होगा दोस्तों तीन नंबर, ये कार्य किया था टर्मन ने। नेक्स्ट है, बुद्धि को तर्क करने, समझने और निर्णय लेने की क्षमता बताने वाला विद्वान वाले विद्वान है स्टर्न है, थॉर्नडाइक है, मैकडोनाल्ड है या फिर बर्ट है। कौन है दोस्तों? दो सौ पचपन, इसमें आंसर होगा चार, बर्ट। बुद्धि परीक्षण निर्माण के जन्मदाता है विलियम स्टर्न, लेवेंटर, ये सेकंड ग्रेड 2017 में आया हुआ है। बुद्धि परीक्षण निर्माण के जन्मदाता कौन है? और अल्फ्रेड बीने या फ्रांसीसी फ्रांसिस गोल्टन। तो कौन है दोस्तों? इसमें आंसर है अल्फ्रेड बीने, आप जानते हैं। नेक्स्ट है, मानसिक आयु शब्द का प्रथम प्रयोग किया टर्मन ने, स्टर्न ने, बीने ने, गिलफोर्ड ने, किसने किया था दोस्तों? मानसिक आयु शब्द का प्रथम प्रयोग किसने किया था? तो इसमें आंसर होगा तीन नंबर, बीने ने ही किया था। बीने का द्विकारक सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? टर्मन के द्वारा, गिलफोर्ड के द्वारा, स्पीयरमैन के द्वारा या साइमन के द्वारा? सेकंड ग्रेड 2017 में आया हुआ है। तो कौन होगा इसमें दोस्तों आंसर? इसमें आंसर होगा अपना तीन नंबर, स्पीयरमैन। द्विकारक सिद्धांत स्पीयरमैन ने दिया था। सामान्य तथा विशिष्ट कारक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया था अल्फ्रेड बीने ने, स्पीयरमैन ने, गिलफोर्ड ने, थर्स्टन ने, किसने किया था दोस्तों? इसमें आंसर होगा दो नंबर, स्पीयरमैन ने किया था। रेट लेवल फर्स्ट 2015 में आया हुआ ये। बुद्धि परीक्षण की कार्यकारी श्रृंखला बनाने वाले प्रथम व्यक्ति थे बीने थे, रबेन थे, वेक्सलर थे या स्पीयरमैन थे? सोचिए आप दोस्तों, इसका आंसर होगा एक नंबर, बीने, बीने थे। निम्न तथ्यों पर गौर करिए, आप तथ्यों पर गौर करिए, इसको आराम से देखिए, मैं आपको सीधा आंसर बताता हूँ, रोक कर देख लीजिए आप। इसमें आंसर होगा दोस्तों चार नंबर, एक तीन और छः, ये छः और सात। नेक्स्ट है दो सौ बासठ, निम्न में से कौन सा कथन बुद्धि के बारे में सत्य नहीं है? तो यह एक व्यक्ति की मानसिक क्षमता है, यह व्यवहार की गुणवत्ता से आंकी जाती है, यह सामंजस्य अनुकूल स्थापित अनुकूलन स्थापित करने में सहायक है, यह अस्थायी एवं अपरिवर्तनशील विशेषता है। तो कौन सा होगा दोस्तों इसमें से? इसमें से होगा चार नंबर, यह अस्थायी एवं अपरिवर्तनशील विशेषता है। नेक्स्ट है, जिस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि ही सर्वशक्तिशाली है और वह ही सभी मानसिक क्रियाओं पर नियंत्रण रखती है, वह सिद्धांत है। बहुतत्व सिद्धांत है, नमूना घटकीय सिद्धांत है, एक तत्व सिद्धांत है। कौन सा सिद्धांत है दोस्तों? इसका आप इसका आंसर है चार नंबर, एक तत्व एक कारक सिद्धांत।
बुद्धि का निरंकुशतावादी सिद्धांत किसकी देन है? किसने बुद्धि का निरंकुशतावादी सिद्धांत दिया था? जिसने बुद्धि को अहम महत्वपूर्ण संप्रत्यय बताया, जिसने बुद्धि को कोषों द्वारा समझाया, जिसने प्रथम बुद्धि को परीक्षण का निर्माण किया। तो दोस्तों कितना घुमा के दिया ना क्वेश्चन, बहुत ही अजीब तरीके से। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा दो सौ चौंसठ और इसमें आंसर है चार नंबर, जिसने प्रथम बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया था। नेक्स्ट, इससे दो दो चीज़ें क्लियर हो रही है। लड़के को पता होना चाहिए बुद्धि परीक्षण का निर्माण किसने किया था, लड़के को पता होना चाहिए कि निरंकुशतावादी सिद्धांत किसकी देन है। दो दो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, उसके बाद में वो बता पाएगा। निम्न में से कौन बुद्धि परीक्षणों के दुरुपयोग का, का संकेत देता है? तो कौन है उन्नति के लिए मापन में सहायक, बुद्धि लब्धि लेवल बालकों पर लगाकर अध्यापक अपनी अकुशलता को छिपाते हैं। रीट में आया हुआ ये आर टेट में लेवल सेकंड 2012 में। बालकों को वर्गीकृत करने में, अधिगम प्रक्रिया को बेहतर बनाने में। तो क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर दो सौ पैंसठ, इसमें आंसर होगा दोस्तों दो नंबर। और दो नंबर क्या था? बुद्धि लब्धि को लेकर बालकों पर लगाकर अध्यापक अपनी अकुशलता को छिपाते हैं। 266 है, बुद्धि लब्धि आईक्यू की गणना करने का सूत्र है। मैं आपको सीधा बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है, आपको पता है। तो इसमें होगा दो सौ छियासठ और इसमें आंसर होगा एक नंबर, मानसिक आयु बटाओ वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। फिर है दो सौ सैंतीस है, बुद्धि लब्धि ज्ञात करने का सही सूत्र है। तो इसमें मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताता हूँ, आप रोक के देख लीजिए। इसमें आंसर होगा दो सौ सड़सठ है, तो इसमें आंसर होगा दोस्तों चार नंबर, एम ए बटा सी ए इंटू हंड्रेड। नेक्स्ट है दो सौ अड़सठ। दो सौ अड़सठ क्या कहता है? बुद्धि का समूह कारक या समूह तत्व ग्राउंड फैक्टर जिसे बोलते हैं, सिद्धांत दिया था। थॉमसन ने दिया था, थॉर्नडाइक ने दिया था, थॉर्नवेट ने दिया था या थर्स्टन ने दिया था। किसने दिया था दोस्तों ये सिद्धांत किसने दिया था? दो सौ अड़सठ और ये दिया था चार नंबर थर्स्टन ने। केले थे समूह में, केले थे समूह में केली और थर्स्टन दोनों ने दिया था, याद है। सुमेलित कीजिए बहुबुद्धि, इनको आप सुमेलित कर लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता देता हूँ, आप देखते रहिए। इसमें है दो नंबर, आंसर क्या होगा? दो नंबर होगा। दो सौ सत्तर स्टैनफोर्ड बिने स्केल से एक व्यक्ति के निम्नलिखित गुण का पता चलता है, बौद्धिक, सृजनात्मक या अभिव्यक्ता अभिव्यक्तात्मक, व्यक्तिक। तो कौन सा होगा दोस्तों इसमें? इसमें होगा एक नंबर बौद्धिक। ये फर्स्ट ग्रेड 2015 में आया हुआ है। गिलफोर्ड के बुद्धि संबंधी मॉडल में निम्न में से कौन सा आयाम नहीं है? विशिष्ट तत्व नहीं है, प्रक्रिया नहीं है, अंतर्वस्तु नहीं है, परिणाम नहीं है। कौन सा नहीं है दोस्तों? दो सौ इकहत्तर और इसमें आंसर होगा विशिष्ट तत्व।
निम्नलिखित में से कौन सा गिलफोर्ड के त्रिविमीय बुद्धि सिद्धांत के विषय वस्तु आयाम का घटक नहीं है? प्रतीकात्मक, प्रणाली, व्यवहारिक या शाब्दिक? क्या है दोस्तों इसमें आंसर? इसमें आंसर है दो नंबर प्रणाली। ये सेकंड ग्रेड 2017 में आया हुआ है। असंगत छाटिए त्रिआयामी बुद्धि सिद्धांत गिलफोर्ड, त्रिस्तरीय बुद्धि सिद्धांत टर्मन, त्रितंत्र बुद्धि सिद्धांत स्टर्नबर्ग, त्रितत्व बुद्धि सिद्धांत स्पीयरमैन। क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर? इसमें आंसर होगा दो नंबर स्त्री त्रिस्तरीय बुद्धि सिद्धांत टर्मन। त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय अलग है, त्रिआयामी अलग है, त्रितत्व अलग है, ठीक है। नेक्स्ट है सृजनात्मकता एवं बुद्धि के संबंध में सहसंबंध के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें व्यक्ति जितना अधिक बुद्धिमान है उतना ही अधिक सृजनशील होता है। बुद्धि परीक्षणों द्वारा सृजनात्मकता का सही मापन हो सकता है। उसके अभिभावक को सूचित करेंगे। हाँ सॉरी, ये तो ऊपर जाना पड़ेगा हमें। तो दो तक देख लिया हमने, व्यक्ति जितना अधिक बुद्धिमान होता है उतना अधिक ज्ञान, अधिक सृजनशील होता है। बुद्धि परीक्षणों द्वारा सृजनात्मकता का सही मापन हो सकता है। और ऊपर जाना पड़ेगा। सृजनात्मकता होने के लिए प्राय औसत से अधिक बुद्धि होनी चाहिए। बुद्धि परीक्षणों को सृजनात्मकता के लिए सृजनात्मक सृजनात्मकता के परीक्षणों की विषय वस्तु में कोई अंतर नहीं होता है। तो दोस्तों मैं बहुत देर से बोल रहा हूँ, पिछले एक घंटे से कंटिन्यू बोल रहा हूँ, तो इससे थोड़ी आवाज़ में दिक्कत आ रही है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसमें दोस्तों आंसर होगा तीन नंबर, सृजनात्मक होने के लिए प्राय औसत से अधिक बुद्धि होनी चाहिए। बुद्धि के पदानुक्रमिक मॉडल के प्रक्षेपण योग्यता को जिस समूह में रखा जा सकता है, एक घंटे क्या मैं तो डेढ़ घंटे से भी ज़्यादा से बोल रहा हूँ कंटिन्यू। तो बुद्धि के पदानुक्रमिक मॉडल से प्रेक्षण की योग्यता जिस समूह में रखा जा सकता है वह है शाब्दिक, गामक, शैक्षिक या उक्त सभी। तो दो सौ पिचहत्तर और इसमें आंसर होगा दोस्तों दो नंबर गामक। त्रिआयामी बुद्धि सिद्धांत के अनुसार विषय वस्तु में सम्मिलित तत्व संज्ञान, स्मृति, रूपांतरण या व्यवहार। तो दो सौ छिहत्तर और इसमें आंसर होगा चार नंबर व्यवहार। थर्स्टन द्वारा दिए गए समूह कारक सिद्धांत में निम्न योग्यताएं सम्मिलित नहीं है, यांत्रिक, अंक, तर्क या शब्द। तो कौन सा होगा इसमें? इसमें होगा एक नंबर यांत्रिक। फिर है बारह वर्षीय विद्यार्थी सोहन की बुद्धि लब्धि पिछहत्तर है, उसकी मानसिक आयु वर्षों में क्या होगी आप निकाल लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ, रोक के देख लीजिए आप, ठीक है। तो इसमें आंसर होगा तीन नंबर नौ। एक बालक जिसकी मानसिक आयु बारह वर्ष है तथा कालानुक्रमिक आयु दस वर्ष है तो उसकी बुद्धि लब्धि होगी, तो इसकी उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी ये भी आप निकाल लीजिए, मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ दो टू सेवेंटी नाइन और इसका आंसर होगा तीन नंबर एक सौ बीस।
एक विद्यार्थी, एक शिक्षार्थी की बुद्धि लब्धि का ज्ञान शिक्षक के लिए उपयोगी है क्योंकि शिक्षार्थी के शारीरिक संगठन का ज्ञान होता है, शिक्षार्थी के नैतिक चरित्र का पता लगाने के लिए शिक्षार्थी के शारीरिक विकसित विकृति का ज्ञान होता है, शिक्षण शिक्षण कार्य को सफल एवं प्रभावी बनाने के लिए। तो क्या होगा दोस्तों इसमें दो सौ अस्सी में? इसमें होगा चार नंबर, शिक्षण कार्य को सफल एवं प्रभावी बनाने के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? बहुबुद्धि सिद्धांत गिलफोर्ड ने दिया था, क्लासिकी अनुबंधी सिद्धांत पावलोव ने दिया था, मनोसामाजिक सिद्धांत एरिक्सन ने दिया था, अर्थपूर्ण मौखिक मौखिक अधिगम आसुबेल ने दिया। तो इनमें से कौन सा गलत है दोस्तों? फर्स्ट ग्रेड मैथ में आया हुआ है दो हज़ार तेरह में, तो इसमें आंसर होगा दो सौ इक्यासी और इसमें आंसर होगा एक, बहुबुद्धि सिद्धांत गिलफोर्ड ने, तो ये गलत है, ठीक है। तो बहुबुद्धि सिद्धांत किसने दिया था आपको पता है, थार्नडाइक ने दिया था। बहुबुद्धि का सिद्धांत तो दिया था थार्नडाइक ने नहीं दिया था, ये सिद्धांत दिया था कौन था वो, डार, एक मिनट, ये सिद्धांत दिया था वो बहुकारक का सिद्धांत तो थार्नडाइक ने दिया था, और ये सिद्धांत दिया था किसने दिया था यार, अभी माइंड से निकला हुआ है दोस्तों, अभी बता दूंगा थोड़ी देर में, याद आते ही देख जैसे। तो बहु बहुकारक का सिद्धांत तो थार्नडाइक ने दिया था, अभी थोड़ी देर में थोड़ी देर में मैं आपको बता दूंगा। एक सोलह वर्षीय, क्वेश्चन नंबर टू एटी टू, एक सोलह वर्षीय किशोर की मानसिक आयु पंद्रह वर्ष की है। सोलह वर्षीय किशोर की मानसिक आयु पंद्रह वर्ष की है, वह किस श्रेणी में आएगा? मंदबुद्धि, जड़, प्रतिभाशाली या फिर औसत? तो आपको आंसर बताना दो सौ बयासी, और दो सौ बयासी का क्या होगा दोस्तों, दो नंबर क्या होगा, प्रति ये औसत रहेगा। नेक्स्ट है, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, दो सौ तिरासी, किसी व्यक्ति के जीवन में मिलने वाली ये दो कथन दिए हुए हैं, आप इनको देख लीजिए। सफलता केवल बुद्धि की मात्रा पर निर्भर करती है, बहुकारक ये इसमें व्याख्या की गई है दूसरे कथन में। बहुकारक सिद्धांत के अनुसार बुद्धि में जितने अधिक तत्व होंगे वह व्यक्ति अपने जीवन में कठिनाइयों को दूर कर सकता है। तो वो है, इसमें से कौन सा सही है कौन सा नहीं है आप देखिए। और इसका आंसर है दोस्तों चार नंबर, एस सत्य है और आई एस असत्य है और आई सत्य है। तो दोस्तों वो जो थार्नडाइक वाला था, हाँ बहुबुद्धि, बहुबुद्धि का जो सिद्धांत था वो तो दिया था गार्डनर ने, और बहुकारक का सिद्धांत किसने दिया था, थार्नडाइक ने। थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था, माइंड से निकल गया था, गार्डनर ने दिया था, ठीक है। बहुबुद्धि अंतर समझिए, आपको कंफ्यूजन हो जाता है, बहुबुद्धि और बहुकारक अलग अलग है। बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था गार्डनर ने, और गार्डनर गार्डनर ने, और वो दिया था थार्नडाइक ने बहुकारक का सिद्धांत। ठीक है दोस्तों, अब कंफ्यूज मत होना इससे, इसे लेके। अब अपना क्वेश्चन है नेक्स्ट 284, अंतर्व्यक्तिक बुद्धि को प्रदर्शित करने वाला व्यवहार है दूसरों के अंतर्मन की इच्छाओं एवं मनसा का पता लगाना, यानी मन का पता लगाना, दूसरे के मूड को भाप जाना, मिलते जुलते संवेगों तथा यथा उदासी एवं पछतावा में भेद कर पाना, दूसरे के विचारों एवं व्यवहारों को प्रभावित करने के लिए उनके, उनसे संबंधित जानकारी उपयोग करना। तो क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर? इसमें आंसर होगा ये दो सौ चौरासी है, तो इसमें आंसर होगा तीन नंबर, मिलते जुलते समय को यथा उदासी पछतावे को भेद करना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, एक बालक जिसकी मानसिक आयु बारह वर्ष तथा बुद्धि लब्धि एक सौ बीस है कि कालानुक्रमिक आयु होगी, बारह होगी, दस होगी, चौदह होगी, ग्यारह होगी, थोड़ा उल्टा करके दिया है इसको, तो आप निकाल लीजिए। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा दो नंबर, यानी दस होगी, दस वर्ष उसकी आयु होगी, दो सौ पिचासी का हो गया दो नंबर। ठीक है, नेक्स्ट है, बुद्धि का क व ख सिद्धांत के अनुसार बुद्धि का निर्मित है, वातावरण से, वंशक्रम से, दोनों से या उक्त कोई नहीं। तो दोस्तों बताना आपको, इसका आंसर होगा दो नंबर, वंशक्रम से। तरल ठोस बुद्धि सिद्धांत के अनुसार दीर्घकालिक स्मृति का संबंध जिस बुद्धि से है वह है फ्लूइड, क्रिस्टल, जीएफ या उक्त सभी। तो कौन सी है वो? दो सौ सत्तासी, और इसमें आंसर होगा दो नंबर, क्रिस्टल है दोस्तों। क्या तरल ठोस बुद्धि सिद्धांत के अनुसार दीर्घकालिक स्मृति का संबंध क्रिस्टल से होता है। ठीक है, दो सौ अट्ठासी, बुद्धि की अभिवृद्धि का चरम बिंदु जिस आयु में होता है वह है दस वर्ष है, सोलह वर्ष है, पच्चीस वर्ष है, पचास वर्ष है, फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ ये। तो क्या होगा इसमें आंसर? इसमें आंसर होगा दोस्तों दो नंबर, सोलह वर्ष। पदानुक्रमिक बुद्धि सिद्धांत में कितने प्रमुख समूह कारक है? असंख्य है, तीन है, दो है या एक है? तो दोस्तों इसमें इसमें आंसर होगा तीन नंबर, दो है। पदानुक्रमिक बुद्धि सिद्धांत में दो प्रमुख समूह कारक है। एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों को संतुष्ट करने के लिए वैविध्यपूर्ण कार्यों का उपयोग करती है, वह से प्रभावित, किससे प्रभावित है? कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत, गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत, वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत। तो किससे वह प्रभावित है? तो दोस्तों इसमें आंसर होगा दो नंबर, वह है गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत से। ये आ गया ना गार्डनर, गार्डनर ने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था। ठीक है, तो ये देख लीजिए। फिर है पुरुष की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं। पुरुष की अपेक्षा यानी पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होती है। सही है, सही हो सकता है, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है, बिल्कुल गलत है। क्या है दोस्तों इसमें आंसर? तो इसमें आंसर होगा तीन नंबर, लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। पुरुष स्त्रियों की अपेक्षा ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, ये लैंगिक पूर्वाग्रह को प्रदर्शित करता है। त्रितंत्र सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के किस घटक द्वारा समस्या समाधान हेतु कार्य निष्पादन की योजना बनाई जाती है? मेटा घटक, ज्ञान संग्रहण घटक, निष्पादन घटक, उक्त कोई नहीं। तो क्या होगा दोस्तों इसमें? दो सौ बानवे है और इसमें आंसर होगा मेटा घटक दोस्तों। नेक्स्ट है, एक नंबर है ये मेटा घटक दो सौ बानवे का फर्स्ट। दो सौ तिरानवे है, आप देखते हैं कि एक छात्र बुद्धिमान है, आप उसके साथ संतुष्ट रहेंगे, उसे अतिरिक्त गृह कार्य देंगे, वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उसे उस तरह अनुप्रेरित करेंगे, या फिर उसके अभिभावक को सूचित करेंगे कि वह बुद्धिमान है। तो दोस्तों इसमें आंसर क्या होगा? इसमें आंसर होगा एक नंबर, आप उसके साथ संतुष्ट रहेंगे। स्टर्न ने कौन सा था ये दो सौ, तो इसमें आंसर दो सौ तिरानवे था दोस्तों, इसमें आंसर होगा तीन नंबर होगा। ये तो मुझे भी अजीब लग रहा था। वह जैसे अधिक प्रगति कर सके उस तरह से अनुप्रेरित करेंगे, मतलब जो विद्यार्थी है ना उसको जैसा वो चाहेगा ना उसी प्रकार की प्रगति करने में उसकी सहायता करेंगे, ठीक है, अनुप्रेरित करेंगे उसे। ये दो सौ तिरानवे का आंसर है तीन नंबर। दो सौ चौरानवे, स्टर्न ने बुद्धि ज्ञात करने का सूत्र कब दिया था? कब दिया था दोस्तों? उन्नीस सौ बारह में, उन्नीस सौ बाईस में, या अठारह सौ बारह में, या फिर अठारह सौ बाईस में? कब दिया था दोस्तों? ये दिया था एक नंबर, इसका आंसर होगा उन्नीस सौ बारह में स्टर्न ने बुद्धि ज्ञात करने का सूत्र दिया था। स्टर्नबर्ग ने कितनी बुद्धियों वाले व्यक्ति बताए हैं? चार, तीन, दो, एक। बताइए आप। इसमें आंसर होगा दो, यानी कि तीन प्रकार के व्यक्ति बुद्धि वाले व्यक्तियों को बताया है। तो क्या होगा इसमें? दो नंबर का आंसर होगा तीन प्रकार के, ठीक है। दो सौ छियानवे है, जिस विद्वान ने बुद्धि का आश्चर्यजनक बुद्धि सिद्धांत दिया है वह कौन है? मैकडूगल है, ब्लूम है, स्टर्न है, कौन है इसमें से, या इनमें से कोई नहीं है। तो दोस्तों इसमें आंसर होगा तीन नंबर ब्लूम। ब्लूम ने आश्चर्यजनक सिद्धांत दिया था, ब्लूम। तो पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है सौ से अधिक, अस्सी से नब्बे के बीच, सत्तर से कम, या कोई नहीं। तो दो सौ सत्तानवे इसमें क्या होगा? दो नंबर होगा दोस्तों, अस्सी से नब्बे के बीच, ठीक है। टर्मन द्वारा बुद्धि लब्धि दो सौ दो सौ सत्तानवे, तो इसमें दो नंबर ठीक है। और टर्मन द्वारा बुद्धि लब्धि की गणना कब की गई? 1913 में, 1924 में, 1815 में, 1916 में। तो टर्मन द्वारा बुद्धि लब्धि की गणना कब की गई थी दोस्तों? इसमें की गई थी चार नंबर आंसर होगा 1916 में। बहुविधि बुद्धि सिद्धांत के अनुसार सभी प्रकार के पशुओं, खनिजों, पेड़ पौधों को पहचानने व वर्गीकृत करने की योग्यता कहलाती है। तार्किक, गणितीय, प्राकृतिक, भाषिक या स्थानिक। क्या होगा दोस्तों इसमें आंसर? इसमें आंसर होगा दो नंबर यानी प्राकृतिक। बुद्धिमत्ता का संबंध किससे है? केंद्रीय चिंतन से, बहुआयामी चिंतन से, सृजनात्मकता से या फिर उक्त कोई नहीं। तो दोस्तों क्या होगा इसमें आंसर? इसमें आंसर होगा एक नंबर केंद्रीय चिंतन से। तो दोस्तों बहुत लंबा वीडियो हो चुका है और आज हमने पहली बार यहाँ पे इतना लंबा मैंने वीडियो डाला है और सौ क्वेश्चन करवा दिए हैं, दो सौ से लेकर के तीन सौ तक हमने कंप्लीट कर लिए। और क्वेश्चन आपको आपने देखा होगा कितने मस्त क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो आपको? अगर अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और पढ़ लिया यहाँ तक तो लाइक करके ही जाना और कमेंट में बताइए कहाँ पे कमी रह रही है या किसी क्वेश्चन में आपको कन्फ्यूजन है तो वो आप डिस्कस कर सकते हैं। बाय फ्रेंड, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगे रहिए अपनी स्टडी में।